नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे इस YouTube channel Shiksha Academy में। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में डिस्कस करने जा रहे हैं अदिश राशियां और सदिश राशियों की याद करने की एक बहुत ही ज़बरदस्त ट्रिक, जिसे आप केवल एक बार देखने के बाद कभी भी नहीं भूलोगे और हर एग्जाम में एक नंबर आपका कंफर्म हो जाएगा, जो कि सदिश और अदिश राशियों से संबंधित आता है। तो चलिए दोस्तों, देर न करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले जान लेते हैं कि सदिश और अदिश राशियाँ ये होती क्या हैं। तो सबसे पहले बात करें सदिश राशियाँ की, तो दोस्तों सदिश राशियाँ की बात करें तो सदिश राशियाँ बेभौतिक राशियाँ होती हैं। बेभौतिक राशि जिन्हें व्यक्त करने के लिए जिन्हें व्यक्त करने के लिए परिमाण के साथ साथ दिशा की भी आवश्यकता होती है। ध्यान दीजिए, परिमाण के साथ साथ दिशा की भी आवश्यकता होती है। ऐसी राशियां सदिश राशियां कहलाती हैं। कैसी? सदिश राशियां कहलाती हैं। परिमाण के साथ साथ दिशा की भी आवश्यकता होती है व्यक्त करने के लिए, वह सदिश राशियां कहलाती हैं। इसके बाद बात करते हैं अदिश राशियों की। तो दोस्तों अदिश राशियों अदिश राशियां बेभौतिक बेभौतिक राशियां होती हैं जिन्हें व्यक्त करने के लिए केवल और केवल परिमाण की आवश्यकता होती है। वह क्या? अदिश राशियां कहलाती हैं। अदिश राशियां कहलाती हैं, केवल परिमाण की आवश्यकता होती है। दोस्तों यह बहुत ही ज़रूरी है, आपको यह याद होना चाहिए। दोस्तों वैसे भी आप इसको ऐसे भी याद सक याद रख सकते हैं, अदिश मतलब आदिश यानी कि बिना दिशा के, और सदिश मीन्स दिशा सहित, यानी कि दिशा और परिमाण दोनों की आवश्यकता होती है सदिश राशि को याद करने के लिए या फिर व्यक्त करने के लिए, और अदिश राशि को व्यक्त करने के लिए ओनली परिमाण की आवश्यकता होती है। तो आप इसको ऐसे भी याद कर सकते हैं, अदिश मीन्स बिना दिशा के और सदिश मीन्स दिशा के। तो दोस्तों चलते हैं और जानते हैं वो महत्वपूर्ण ट्रिक जो कि आपको सदिश और अदिश राशियों को आसानी से याद करवा देगी। दोस्तों सदिश राशियों की बात करें तो सदिश राशियां होती हैं बल, संवेग, बल आघूर्ण, त्वरण, विस्थापन और दोस्तों वेग होती हैं। दोस्तों यह सदिश राशियां बे राशियां हैं जो कि हर एग्जाम में पूछी जा चुकी हैं और यही पूछी जाती हैं, कुछ ज़्यादा नहीं पूछी जाती, यही प्रमुख राशियां हैं। इसके बाद अदिश राशियों की बात करें तो अदिश राशियां हैं एक तो दूरी और दूसरी चाल, तीसरी आयतन, चौथी कार्य, समय ऊर्जा और धारा, ताप और द्रव्यमान। दोस्तों आपको इसको याद कैसे करनी है, इसको इसके याद करने के लिए एक बहुत ही शानदार ट्रिक है, मैं आपको जो बताने जा रहा हूँ। दोस्तों यह आप आसानी से याद रख सकते हैं। कैसे दोस्तों, आप देखना देखेंगे कि ये सदिश राशियाँ दी हुई हैं पूरी टोटल और ये अदिश राशियाँ दी हुई हैं। दोस्तों जितनी भी सदिश राशियाँ होती उनमें सब में बा का प्रयोग होता है, बा का प्रयोग होता है। जैसे कि वेग है, इसमें भी बा का प्रयोग हो रहा है, विस्थापन में बा का प्रयोग हो रहा है, त्वरण में भी बा का प्रयोग हो रहा है, बल आघूर्ण में बा का प्रयोग, संवेग में बा का प्रयोग और बल में भी बा का प्रयोग हो रहा है। तो आपको ओनली इतनी सी बात याद रखनी है कि जो भी सदिश राशि होगी उसमें बा का प्रयोग होगा ही होगा। दोस्तों ऐसे ही अदिश राशियां, दोस्तों अदिश राशि आप कोई भी अदिश राशि देख लो, अभी इसमें जो है इसमें एक में भी बा का उपयोग नहीं हो रहा है, यानी कि बा जिसमें भी उपयोग होगा वह सदिश राशियां होगी और जिसमें उपयोग नहीं होगा वह कौन सी अदिश राशियां होती होगी। दोस्तों आप ऐसे इसको इनको आसानी से याद रख सकते हैं कि जिसमें बा का प्रयोग हो रहा हो वह सदिश राशियां हैं और जिसमें बा का प्रयोग नहीं हो रहा है वह अदिश राशियां हैं। तो दोस्तों इसमें कुछ अपवाद भी हैं, मैं उसके बारे में बता दे रहा हूँ। दोस्तों दो राशियां ऐसी हैं जिसमें बा का प्रयोग भी होता है और वह सदिश राशियां भी नहीं होती। दोस्तों यह राशियां हैं विद्युत और दाब। दोस्तों यह दोनों राशियां अदिश राशियां होती हैं। कौन सी? यह दोनों जो राशियां हैं वह अदिश राशि होती हैं। इसमें बा का प्रयोग भी हो रहा है और अदिश सदिश राशि भी नहीं है। तो आप इनको याद रखिएगा कि विद्युत और दाब को छोड़कर सभी राशियों में बा का प्रयोग होने वाली सब सदिश राशि कहलाएंगी, ओनली विद्युत और दाब को छोड़कर। दोस्तों आपको यह आसानी से याद हो जाएंगी। तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको यह वीडियो बहुत ही ज़्यादा उपयोगी साबित होगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों बाय। दोस्तों यदि आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और दोस्तों सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों बाय।